Hey hello everyone, I hope आपकी पढ़ाई सही चल रही होगी। अब nata के लिए ज़्यादा दिन हमारे पास बचे नहीं हैं, तो आ, मैंने सोचा कि जो हम लोग ने लास्ट ईयर से स्टार्ट की थी मिनी MOCK TEST, उसको हम कंटिन्यू करते हैं, जिसके अंदर हम लोग mathematical aptitude and general knowledge question हम लोग डिस्कस करेंगे, which is only for the NATA, right. तो एक बार देख लेते हैं किस तरह क्वेश्चन हमारे से पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। तो मैं लास्ट ईयर का ही एग्जाम ले लेता हूँ। लास्ट ईयर आप देखेंगे nata का हुआ था जून में फर्स्ट सेशन। तो किस तरह क्वेश्चन आते हैं कि if the average of twenty number is zero, how many numbers could be greater than zero. तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। The dimension of hall is forty, इतना डायमेंशन दी गई है, और एक if each person required two hundred cubic metre, find the number of the person who can be accommodate in the hall. एक बहुत ही बेसिक मैथमेटिकल एप्टीट्यूड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो जिसके लिए कोई फॉर्मूला पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपको। कुछ ऐसा नहीं है कि आप उसके लिए कोर्सेज लगा लीजिए, बस एक चीज़ है कि डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपको आराम से हो जाएगा, है ना। In the hundred metre race cover the distance, तो डिस्टेंस, स्पीड, टाइम के ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे, या फिर आपसे पूछे जा सकते हैं वर्क एंड एफिशिएंसी के ऊपर। तो यही चीज़ क्वेश्चन बन आते हैं। तो मिल्क को कितना मिक्स कराया, वही रेशियो एंड एलिगेशंस में, इन सब चीज़ों के ऊपर हम लोग देखेंगे। बाकी एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं सर फिजिक्स और केमिस्ट्री में क्या पूछा जाता है। देखो एज सच फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं पूछी जाती है nata में, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल नॉलेज के बेसिस पर। जैसे out of the following pairs which one, which one does not have an identical dimensions. तो ऐसे भी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे इन कमिंग सेशंस कि change of season could occur due to combination of which of the following. अब हमारी जो अर्थ है, अर्थ पर कैसे सीजन्स होते हैं, जब विंटर्स होता है और समर्स होते हैं, स्प्रिंग होता है, वो क्यों चेंज होते हैं। तो इसके लिए कुछ आपको डेडिकेटली पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपसे बोलूँ कि आपसे कोर्सेज लगा लीजिए, बट मेरे हिसाब से आप नाइन टेंथ क्लास तक की एनसीईआरटी कवर करेंगे, साइंस की ज्योग्राफी कर लीजिए, वहाँ से आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो दूसरा भी देख लेते हैं कि क्योंकि तीनों सेशन पूछे गए हैं तो मोस्ट प्रोबेबली ऐसे भी क्वेश्चन हमारे कंटिन्यू होते रहेंगे। Which of the following diagram indicate the best relation between India and Haryana and world. तो ये सेट थ्योरी से आता है। The locus of a point equidistance from a fixed point is a circle. तो ये बहुत ही बेसिक मैथमेटिक्स आती है। अच्छा, और एक चीज़ है कि ये पीडीएफ वगैरह प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ये फ्रीली अवेलेबल है। ArchGenesis ऐप पर जाइए, गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे ArchGenesis ऐप, वहाँ पर जाकर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और फिर तीसरे अटैम्प्ट के अंदर भी, तीसरे सीजन के अंदर भी हम ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो आपका जो अप्रैल में एग्जाम होने वाला है, ट्वेंटी फर्स्ट को अप्रैल को है, तो वहाँ पर भी आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने के मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। So without wasting our time let's start. तो ये फोर्थ है, उससे पहले भी हम लोगों ने वीडियो बनाई हुई है, आप उनको देख सकते हैं। अगर हम बात करें कि अगर आप जुड़ना चाहते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे, तो ArchGenesis डॉट ऑफिशियल मिल सकते हैं, यूट्यूब पर आप मुझे देख ही रहे हैं, और प्लेलिस्ट में भी आपको ये सब मिल जाएंगे। और आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऐप से डाउनलोड कर लीजिए, या फिर टेलीग्राम चैनल पर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।
बाकी ये प्रोडक्ट्स हैं, अगर आप nata सेल्फ गाइड लेना चाहते हैं 1100 रुपीज़ की है, और बी आर्क वर्कबुक है ये 400 रुपीज़ की, और Crash Course डायरेक्टली ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर है जिसके अंदर आपको 10 बुकलेट्स मिलेंगी और टोटल 75 प्लस MOCK TEST है और लाइव वीडियो रिकॉर्डिंग क्लासेस होती हैं, वीक में 4 क्लासेस होती हैं टू टू आवर्स की। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। In a cricket match, out of 11 batsmen, the sum of run scored by the last 10 batsmen is 16 times the first batsman. The average run scored by all batsmen is 136. Find the runs scored by the first batsman. इन क्वेश्चंस को करने का बहुत सिंपल तरीका है कि आप जो बोला गया है उनको लिखते चले जाइए। अच्छा, एक चीज़ और है, आप उन क्वेश्चन को तो मैं सोल्व करके दिखाऊंगा ही, आ, लेकिन अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पोस्ट करके ट्राई करो उसको सॉल्व करने की कि आप पे कितना आ रहा है, सही आ रहा है नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या बोल रहा है, आई होप आपने इसका आंसर निकाल लिया होगा। अगर आपको सही है तो अगर स्किप करो, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो ये लिखा गया है in cricket match out of 11 batsman, cricket match में कितने होते हैं, 11 बैट्समैन होते हैं। The sum of the run scored by the last 10 batsman, let's say कि पहला बैट्समैन है, दूसरा, ऐसे ही होते हुए टोटल 11 है। तो लास्ट के 10 बैट्समैन है, उनका बैट्समैन है 16 टाइम द फर्स्ट बैट्समैन। तो पहले बैट्समैन ने लेट से एक्स रन बनाए थे, तो इनका कितना हो गया, इनका हो जाएगा 16 टाइम्स है, तो 16 एक्स हमारा इन्होंने स्कोर किया। अगर उन्होंने 10 पहले बैट्समैन 10 रन बनाए थे तो दूसरे इनके बाकी के 2 से लेकर 11 जो लास्ट के बैट्समैन है इन्होंने 160 रन स्कोर किए। ठीक है, एक्स तो 1 भी हो सकता है, 2 कुछ भी हो सकता है। देखते हैं, the average run scored by all batsman is 136। तो आपको बताना है कि find the run scored by the first batsman, मतलब एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं कितने बैट्समैन टोटल। तो पहले बैट्समैन ने कितने बनाए, 10, और बाकी के 10 बैट्समैन ने कितने बनाए, 16x बनाए, है ना। यहाँ पर टोटल बैट्समैन कितने हैं, 10 एंड 1 दैट इज 11। कितना आ रहा है इनका, 136, क्योंकि एवरेज का मतलब क्या होता है, सबको ऐड कर लीजिए और डिवाइड कर दीजिए नंबर ऑफ द बैट्समैन से। मतलब आपके पास 10 रुपए हैं, आपके भाई के पास 20 रुपीज हैं, तो दोनों का एवरेज कितना होगा, 10 प्लस 20 बाई 2। अगर आपका तीसरा भाई बहन है उसके भी लेट से 20 और है, तो 10 प्लस 20 प्लस 20 50 बाई 3 हो जाएगा, वो आपका एवरेज निकल कर जाता है। सो ये सब निकल कर आएगा तो it is going to be, यहाँ सॉरी ये एक्स आएगा यहाँ पर, और एक्स प्लस 16 ये हो जाएगा seventeen x into one thirty six into eleven, और एक्स की वैल्यू आप निकाल देंगे one three six by eleven by seventeen. तो जो वैल्यू आएगी वो आप पहले बैट्समैन ने स्कोर किया है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the number of the boys in a class is 8 times the number of the girls, मतलब ऐसा मान लेते हैं कि बॉयज हैं और क्लास के अंदर गर्ल्स हैं, तो जो बॉयज की वैल्यू अगर गर्ल्स की वैल्यू जो है number of the girls are x, तो बॉयज कितने होंगे, एट एक्स है। क्यों? क्योंकि इसमें लिखा हुआ है if the number of the boys in a class is 8 times the number of the girls, then which of the following can not be concluded about the total number of the students. तो ये बता रहा है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्या चीज नहीं हो सकती है। तो एक क्लासरूम के अंदर कुछ लड़कियां हैं, उसके 8 गुने लड़के हैं, ये तो कंफर्म है। तो टोटल नंबर कितना हो गया हमारे students, total number of students it is going to be eight x, भाई लड़के हैं और लड़की कितनी एक्स है, तो नाइन एक्स है। अब निकाल लीजिए the total number of, of the total number of student is a multiple of three. हाँ तीन के मल्टीपल तो होंगे ही, आप कुछ भी कर लीजिए। अगर लड़की मान लेते हैं एक ले लेते हैं, लड़की कितने हो जाएंगे टोटल आठ हो जाएंगे, तभी तो आएगा आपका। तो नाइन एक्स, नाइन एक्स की वैल्यू वन रखेंगे तो नाइन हो जाएगा, दो रखेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, फिर ट्वेंटी सेवन, तो ये तीन से डिविजिबल होगा, डेफिनेटली होगा। तो पहला तो सही है, कैन नोट ही पूछा गया है तो उसमें देखना है। Total number of the student can be forty five, तो देखते हैं कि nine x is equal to क्या फोर्टी फाइव हो सकता है। एक्स की वैल्यू करेंगे तो फोर्टी फाइव को करेंगे नाइन फाइव या फोर्टी फाइव पाँच। यस, अगर किसी क्लास के अंदर लड़कियां पांच हैं तो लड़के एट एक्स हो जाएंगे, that is इन दोनों को ऐड करेंगे फोर्टी फाइव हो सकता है, तो ये भी सही है। Now the total number of the students can be forty two, देख लेते हैं इसको। यहाँ पर हमने क्या करा था, नाइन एक्स की जगह अब फोर्टी टू की फोर्टी फाइव की जगह फोर्टी टू कर लेंगे, तो एक्स करके देखो फोर्टी टू बाई नाइन से डिवाइड हो रहा है क्या, तीन सौ तो हो जाएगा ये, यहाँ थ्री आएगा और यहाँ पर आ जाएगा फोर्टीन बाई थ्री। अब उसको डिविजल करेंगे तो कोई लड़की या लड़का एक्स जो है वो कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होगा, तो फोर्टी टू नहीं होगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये ऑप्शन सही हो जाएगा। The total number of the students multiple of nine, हाँ ये तो है नाइन एक्स के मल्टीपल है तो यस नाइन होगा, कंफर्म है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी, मतलब फोर्टी टू नहीं हो सकता है। और क्वेश्चन पूछा गया कि क्या नहीं हो सकता है, तो that will be option number C. फिर आता है two train P and Q are running at a speed of x kilometre and Y kilometre per hour. दो ट्रेन है, तो एक ट्रेन है पी, एक है ट्रेन क्यू, इनकी स्पीड कितनी है एक्स किलोमीटर पर आवर है और इसकी कितनी है वाई किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। Time taken by train P to cross a pole is half of the time taken by the train Q. ऐसा मान लेते हैं ट्रेन क्यू को टी टाइम लगता है, इसको ले लेते हैं हम लोग, इसको टू टी ले लेते हैं, ठीक है। क्यों लिया है, क्योंकि उसका हाफ करना पड़ेगा, तो आप टी करेंगे तो टी बाई टू हो जाएगा, बट मल्टीप्लिकेशन ज्यादा आसान होती है। तो ये क्या बोल रहा है कि time taken by train P to cross a pole, एक देखो एक पोल है और यहाँ ट्रेन यहाँ से चलती है इस तरह से, यहाँ पर उसका डब्बा है, तो जितना कवर करती है, तो जो पी ट्रेन को जो टाइम लगता है, train P, the time taken by train P to cross a pole is half, तो मतलब अगर टू क्यू को टू टी लग रहा है तो उसको कितना लगेगा, टी लगेगा, हाफ हो जाएगा। By the train Q to cross the same pole. If the length of a train Q is half of the length of train P, तो ट्रेन की मान लेते हैं लेंथ कितनी है आपकी, टू डी मान लेते हैं। If the length of a train Q is half of the length of the train P, इसकी हम ले लेते हैं, इसकी डी होगी, सिंपल है। आपको बताना है which of the following is true, इनमें से बताना है क्या चीज सही है। एक्स और वाई की दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, एक्स और वाई को आपस में इक्वेशन बना के दे रखी है। ये क्या है आपकी स्पीड है, ये कितना है आपका टाइम है, और ये डिस्टेंस है। तो बताओ और क्या चाहिए आपको। स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये तो होती है। अगर हम बात करें स्पीड ऑफ पी, का मतलब हम लिख सकते हैं एक्स ले सकते हैं। अगर हम पी ट्रेन के बारे में बात करें, लेट्स से कि ट्रेन पी के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसकी स्पीड कितनी है, एक्स है, डिस्टेंस कितना कर रहा है वो टू डी, और टाइम कितना लग रहा है उसको टी, तो x is equal to two D by two हो गया। ऐसे हम ट्रेन क्यू के बारे में बात करते हैं तो y is equal to कितना हो जाएगा, d by two T, simple. अब आप क्या करेंगे, इसमें t की वैल्यू निकाल लो, तो t is equal to two D by x हो जाएगा, और यहां पर अगर t निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, d बाई टू वाई हो जाएगा। इन दोनों को क्योंकि t की वैल्यू हमने क्यों निकाली है, इसको बराबर रख देंगे, तो ये हो जाएगा आपका two D by x is equal to D by two Y. तो यहां से d से d कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x is equal to कितना हो जाएगा, ये इधर चला जाएगा, इधर हो जाएगा फोर वाई, है क्या कहीं, x is equal to four y. तो उसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया है, नहीं क्लियर हुआ है तो आप उसको दोबारा रिमाइंड करके देख लीजिए, और नहीं तो मुझे बता देना comment section में, अलग वीडियो में दोबारा समझा दूंगा आपको। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। In a multinational organisation that make software for their client, एक एमएनसी है जो अपने सॉफ्टवेयर अपने क्लाइंट्स के लिए सॉफ्टवेयर बनाती है। Ten percent of the employees who are fresher recruit have salary of twenty five thousand rupees. Thirty percent of the employees have a tenure of one, one और two years have salary of forty five thousand rupees. Forty percent of the employees have tenure two to eight years, जिनकी सैलरी सत्तर हजार और ट्वेंटी जो बचे हुए हैं वो tenure eight thousand. What is the average salary given by the organisation to all the employees? Simple question है। मुझे देखो थोड़ा सा हम जब आ, कुछ मानना होता है, सपोज करना होता है, तो हम लोग ऐसा नंबर मानते हैं जो इजी हो डिविजन में ना, स्मार्ट वर्क। यहाँ पर क्या लिखा गया टेन परसेंट है, यहाँ पर क्या लिखा गया थर्टी परसेंट है, यहाँ पर क्या लिखा गया फोर्टी परसेंट है, और यहाँ पर लिखा गया twenty. So thirty plus ten forty, forty plus forty eighty, eighty plus two twenty hundred, मतलब पूरे एम्प्लॉयज के बारे में बात कर ली है। दस से डिविजिबल है, तो हम क्या करेंगे, हम सिंपल ले लेंगे कि लेट से एमएनसी के अंदर जो काम कर रहे थे वो टोटल टेन एम्प्लॉयज काम कर रहे थे। अब टेन करें सौ करें बात एक ही है, अगर इलेवन करोगे उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आएगी कि परसेंटेज में आएगा, बाकी कुछ भी करो सेम आएगा। तो एक एमएनसी में लेट से कि ten people were working there, तो टेन परसेंट कितना होगा टेन का वन। एक एम्प्लॉय कितनी सैलरी मिल रही है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सैलरी। फिर थर्टी परसेंट ऑफ टेन कितना हुआ थ्री एम्प्लॉइज, तीन लोगों को सैलरी कितनी मिल रही है फोर्टी फाइव थाउजेंड। फिर बोल रहा है कि फोर्टी परसेंट एम्प्लॉय जिनकी टेन्योर दो साल, हम मतलब नहीं है सर कितने साल, हमें क्या मतलब है। तो जो चार जो लोग हुए forty percent of ten will be four, कितनी सैलरी है उनकी सेवेंटी थाउजेंड है। और जो बाकी ट्वेंटी ट्वेंटी कितना हुआ twenty percent of ten that is two employees, उनकी सैलरी कितनी आएगी आपकी है नाइन्टी फाइव थाउजेंड। तो आपको बताना है कि what is average salary, इनको ऐड कर दो, लेकिन ऐड कैसा मत करना कि twenty five plus forty five plus seventy plus ninety five by ten, नहीं, क्योंकि एक आदमी है तो एक्चुअली क्वेश्चन क्या बनेगी twenty five into one प्लस 45 कितने लोगों को मिल रहा है, 3 लोगों को मिल रहा है। 70 कितने लोगों को मिल रही है, 4 लोगों को है। और 95,000 सैलरी कौन ले रहे हैं, 2 लोग ले रहे हैं। तो तभी तो आया 1 और 3 4, 4 8 और 2 10, टोटल नंबर कितना हो गया आपके 10। इसको आप डिवाइड करेंगे, जो भी कैलकुलेशन आएगी उसकी आंसर हो जाएगा। कैलकुलेट कर लेंगे आई गेस, इसमें कुछ कंफ्यूजन नहीं है। हम्म, फिर देखते हैं question number 5। Typing speed of Mister Smith is 100 words per minute and that of Mrs Smith is 80 words per minute. मतलब एक जो मिस्टर हैं वो 100 वर्ड टाइप करते हैं मिनट के अंदर, और उनकी जो मिसेज हैं वो 80 वर्ड्स टाइप करती हैं। They got an offer of typing a book of 1000 pages. तो उनको एक ऑफर मिला है कि 1000 पेज हमें टाइप करने हैं, उनको टाइप करने हैं। इसको लिख लेते हैं। Mrs Smith decided to type 60 pages and ask Mrs Smith to type the rest. तो इसमें क्या बोला कि 600 पेजेस जो होंगे वो मिस्टर स्मिथ करेंगे और जो 400 पेजेस हैं उसके अंदर, अ, मिसेस करेंगे। ठीक है, उनकी if each page of, page of book consist of 100 words, तो मतलब क्या 600 पेजेस हैं तो एक पेजेस के अंदर कितने वर्ड्स हैं, 100 हैं। तो एक्चुअली हम ये भी बोल सकते हैं कि 60,000 वर्ड टाइप करने हैं मिस्टर स्मिथ को, और जो इनको कितने टाइप करने होंगे, 40,000 इनके आ जाएंगे। Then the time taken by both of them working together to type the book is, तो आपको बताना कितना टाइम लगेगा भाई। इसको कितने हैं, छह हजार, सिक्सटी थाउजेंड वर्ड्स टाइप करने हैं, और एक मिनट कितना टाइप करता है वो 100 वर्ड टाइप करता है, उसको 100 डिवाइड कर देंगे तो ये कितना जाएगा, 600 मिनट्स, 600 मिनट्स जाएंगे मिस्टर स्मिथ को। ठीक है, इनको कितना टाइम लगता है, इनको कितना टाइप करना है, 40,000 कितने हैं टोटल, और ये कितना टाइप करती है मैडम, 80 वर्ड टाइप करती हैं, 8 से 8 8 5 50, तो इनको मिलेगा 500 मिनट्स लगेंगे। क्वेश्चन पूछा गया है कि दोनों को कितना टाइम मिलेगा, तो 600 मिनट प्लस 500 minute, it is going to be 1100 minutes. Option number D will be the right option. Clear है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 6, इसमें पूछा गया है कि consider the following sequence. Okay, E A ये सब पूरी सीक्वेंस दी गई है। How many vowels are followed by a vowel in the above sequence. In question पूछा गया है कि कितनी बार ऐसा हुआ है कि एक वोवल के बाद दूसरा वोवल आया है, कितनी बार हुआ आपको बता देना है। वोवल क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू। तो जहां पर भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं पहले मार्क कर लीजिए। ई है क्या, हाँ इसको मार्क कर लेते हैं। ए भी है, इसको मार्क कर लेते हैं। डी नहीं है, जी नहीं है, यू है, हाँ इसको मार्क कर लेते हैं। आई है, इसको मार्क कर लेते हैं। एच नहीं है, ई है, यस, यू है, ठीक है, ओ भी है। एफ सी नहीं है, ए वोवेल है, ई भी वोवेल है, H F C H E vowel है, ओ वोवेल है, B D C D I vowel है, यही तो है। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि एक वोवेल के बाद दूसरा वोवेल आ रहा है, तो एक पेयर तो पर ये आ गया, दूसरा ये आ गया, यहाँ पर आपके दो बनेंगे, यहाँ पर थ्री एंड फोर। यू भी जो यू है ई के बाद आ रहा है और ओ है वो यू के बाद आ रहा है, तो यहाँ पर आपके चार आ गया, यहाँ पर पांच, यहाँ पर छह, यहाँ पर आएगा क्या? नहीं आएगा, क्यों? उसके बाद एफ है जो कि वॉवेल नहीं है। सो टोटल नंबर कितना हुआ? Six is the right option. I hope आपको थोड़ा सा क्लियर हो रहे होंगे कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, डिफिकल्ट नहीं होता है, बस आपको थोड़ा समझना है। बाकी के कुछ जीके क्वेश्चन है आपके ऊपर है, आ, मैं इसको आपके ऊपर छोड़कर जा रहा हूँ, वैसे बता देता हूँ। चलो, अ लाइट ईयर क्या है? एक लाइट ईयर के बारे में क्या है? It's a light emitted by the sun in a one year. एक साल में लाइट जो एमिट की जाती है सन की, नहीं। Time taken by the light to travel from sun to earth, कि कितना, जितना लाइट ईयर का मतलब है कि सूरज से धरती तक आने में जितना टाइम लगता है लाइट को, वो टाइम है, नहीं। या फिर है the distance travel by light in a free space in one year, कि लाइट को एक साल में फ्री स्पेस में कितना ट्रेवल करती है उसका डिस्टेंस को बोला जाता है। Yes, so option number C जो है वो इसका सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। An iron ball and a wooden ball of a same radius are released from a height h in a vacuum. Okay, मतलब क्या है कि हमारे पास एक वैक्यूम है, इसको ले लेते हैं, वैक्यूम है टोटली, इसको मान लेते हैं कि दिस इज वैक्यूम। इसकी जो हाइट है, मतलब दोनों को एक हाइट से, जो कि ये हाइट है, यहाँ पर एक आयरन बॉल है और यहाँ पर एक वुडन बॉल है। Iron ball and a wooden ball of a same radius are released from height h in a vacuum, which one of the two ball would take more time to reach the ground. तो ये बता रहा है कि इस ग्राउंड मतलब यहाँ तक कितना टाइम लगेगा, आयरन बॉल का टाइम लगेगा, दोनों को सेम टाइम लगेगा, या वुडन को मिलेगा या किसी को भी नहीं है। तो नन ऑफ द दिस तो मतलब ही नहीं है, कोई ना कोई तो नीचे आएगी ही, ठीक है। आयरन बॉल है, वुडन बॉल है, दोनों है, तो ये पता है कि सेम ग्रेविटी लगती है तो दोनों एक साथ ही आते हैं, so both would take same time. Even ये अगर ये बोलता है ना कि वुडन की नहीं है, ये मान लीजिए कॉटन बॉल है, कॉटन की है, तब भी उतना ही टाइम लगता। हाँ, इसमें साफ साफ लिखा गया वैक्यूम है, क्यों? वैक्यूम का मतलब कि देयर इज नो फ्रिक्शन। हाँ, अगर फ्रिक्शन होगी तो फर्क पड़ जाएगा, ठीक है। अगर आप नॉर्मल लाइफ में देखते हैं एक कॉटन को या फिर एक आयरन बॉल को साथ साथ छोड़ेंगे तो दोनों सेम टाइम पर पहुंचनी चाहिए, लेकिन जो एटमोस्फेयर में फ्रिक्शन होता है तो एयर की वजह से आपको थोड़ा लेट लगता है, लेकिन वैक्यूम के अंदर दोनों सेम टाइम में हिट करेंगे ग्राउंड को, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। If an object undergoes a uniform circular motion, एक ऑब्जेक्ट है जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में चल रहा है, मतलब ऐसे जाया जा रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है उसी चीज इस तरीके से, then its acceleration remain uniform, कि इसका एक्सेलरेशन सेम रहेगा? एक्सेलरेशन सेम नहीं रहेगा, क्यों? क्योंकि इसके अंदर लिखा हुआ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, तो ये हट जाएगा। Velocity change, speed change, velocity remain uniform. अच्छा सुनो, इसको अगर आप सोल्व ना भी करो, थोड़ा सा लॉजिक लगाओ। एग्जामिनर ने क्या दिया है, अच्छा मुझे बताओ कि वेलोसिटी भी दो बार यूज हुआ है, एक ऑप्शन बी चेक करो और ऑप्शन डी चेक करो, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि इसका आंसर क्या है, वेलोसिटी से है। ये अब तभी तो उसने दो बार दिया है, देखो एक्सेलरेशन एक बार दिया है, स्पीड एक बार दिया है, वेलोसिटी दो बार दिया है, क्योंकि एग्जामिनर चाहता है कि वेलोसिटी में आप कंफ्यूज हो, पहले बात तो। दूसरा क्या कहना चाह रहा है, दोनों अपोजिट दिए हैं कि वेलोसिटी चेंज होगी और ये बोल रहा है कि रिमेन यूनिफॉर्म, वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। ये तो कंफर्म है कि दोनों अपोजिट हैं, किसमें इन दोनों से एक तो होना चाहिए। तो इस तरीके से भी आप एलिमिनेट करके, कोई जरूरी नहीं है आपके आंसर आना चाहिए। MCQs is an art of choosing the right option. आपका ये नहीं है कि आपको क्वेश्चन आना चाहिए नहीं आना चाहिए। तो अगर थोड़ा सा भी लॉजिक लगाया जाएगा आप कर सकते हो, और खासकर nata के अंदर, because nata के अंदर निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो वहां पर आपको अटेम्प्ट करना ही करना है। अब ये मत करना मुझे आता नहीं तो छोड़कर आ गया मैं, अरे नहीं भी आता है तो टिक करके जरूर आ जाना। अगर आपका लक सही हुआ तो नंबर आपके एक दो नंबर ऐड हो जाएगा, ठीक है। निगेटिव मार्किंग नहीं है, I am repeating again, nata के अंदर निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। सो साफ साफ बात है कि वेलोसिटी चेंज होगी या सेम रहेगी, तो इन दोनों से ही होना चाहिए। तो इसके अंदर सिंपल है कि in object undergoes a uniform circular motion, तो इसके अंदर क्या होगा, velocity are remain uniform, velocity same रहती है, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन चलो मैं आपके लिए छोड़कर जा रहा हूं, इसका आपको comment section में जवाब देना है। Let's see कितने बच्चे इस वीडियो के एंड तक रुके हुए हैं, और जब हमें कमेंट्स आते हैं, लाइक्स आते हैं, तो हमें मोटिवेशन मिलती है आप लोगों के लिए कुछ और कंटेंट क्रिएट करना, ठीक है। सो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और इसका सही जवाब देना है। ट्रेन क्या बोल रही है, अब passenger in a moving train toss the five rupees coin. एक train move, train moving train है, एक पैसेंजर बैठा हुआ है, उसने पांच रुपए का सिक्का उछाला। If the coin falls behind him, और जो उछालने के बाद जो क्या हुआ, उसका सिक्का है वो पीछे की तरफ गिरा, then the train must be moving with a uniform acceleration, deceleration, speed या वेलोसिटी। तो इसके अंदर आप देखकर बताइए क्या है इसका सही ऑप्शन, तो comment section में। And see you in the next video. Thank you for your precious time and very best of luck for your exam. पढ़ाई करते रहिए।